Hello, welcome to our YouTube channel Mahatmaji Educator. मैं अभिषेक सिंह आपको अपने यूट्यूब चैनल Mahatmaji Educator में वेलकम करता हूं। तो आपको जैसा कि पता है कि यह वीडियो किसके रिलेटेड है, तो यह वीडियो जो है आपके Maths Course के रिलेटेड है। अगर आपने अभी तक मैथ्स की तैयारी नहीं की है, आप मैथ्स में वीक हो, बहुत ज़्यादा वीक हो, आपको मैथ्स का ए बी सी डी भी नहीं आता है, तो यह वीडियो आप ही के लिए है, ठीक है। और या फिर अगर आप मैथ्स पूरा कंप्लीट कर रखे हो ऑलरेडी और रिवीजन करना चाहते हो, फिर भी आप वीडियो आपके लिए है। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपको कोर्स कैसे लेना है, कोर्स में क्या-क्या होगा, ओके, और साथ में आपके अच्छे नंबर कैसे आए, जैसे कि जिनका पूरा तैयारी हो गया उनको 90 प्लस कैसे आए, जिन्होंने अभी तक कुछ भी तैयारी नहीं किया है उनको 70 से 80% तक कैसे आए, और जिन्होंने कुछ अच्छे मतलब कि, अ, 50% सिलेबस कंप्लीट कर रखा है उनको 90-95 मार्क्स कैसे आए, ये सभी हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। ओके, तो सबसे पहले तो आपको कोर्स कैसे ज्वाइन करना है ये बता देते हैं और कोर्स का फ़ी बता देते हैं। तो सबसे पहले तो कोर्स का जो फ़ी है वो 499 है, ठीक है। और यह कोर्स जो है आप जल्द से जल्द डाउनलोड कर, अ, ज्वाइन कर लो, क्योंकि बाद में आपको दिक्कत हो सकती है, क्योंकि इसका फ़ी जो है इंक्रीज हो सकता है। तो 499 में आपको फुल कोर्स मिलेगा 1 ईयर के वैलिडिटी के साथ, ठीक है, मतलब कि एक साल का आपको उसमें सब्सक्रिप्शन मिलेगा, ठीक है। उसमें एक साल तक आप कोई भी डाउट पूछ सकते हो, कुछ भी पूछ सकते हो, ठीक है। बात समझ में आया? चलिए, अब इस कोर्स में जो होगा, जो मैथ्स का जो कोर्स है, इसमें आपका ट्वेल्थ का पूरा सिलेबस कवर होगा। चैप्टर 1 से लेकर 13 तक आपके टोटल मैथ्स में 13 चैप्टर है, चैप्टर 1 टू 13 आपका कवर होगा। उसमें भी आपको मैं बता दूं कि जो क्वेश्चन का लेवल होगा वो बोर्ड एग्जाम के क्वेश्चन का लेवल होगा, ठीक है। किस एग्जाम के? बोर्ड एग्जाम के क्वेश्चन का लेवल होगा। बोर्ड एग्जाम में जित-, जैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं उस टाइप के क्वेश्चन आपको करवाए जाएंगे, पूरा तैयारी करवाया जाएगा, ऑब्जेक्टिव आपको करवाया जाएगा, प्लस में सब्जेक्टिव की तैयारी करवाई जाएगी, ठीक है। और साथ में आपको मैं बता दूं कि इसके साथ साथ आपका एयरफोर्स, ठीक है, जिन्होंने मतलब कि बहुत सारे स्टूडेंट जो होते हैं एयरफोर्स का एग्जाम देते हैं, तो एयरफोर्स के लेवल का भी क्वेश्चन आपको करवाया जाएगा कोर्स में, ओके। चलिए, तो ये बात रही। अब आपको कोर्स कैसे ज्वाइन करना है, कोर्स ज्वाइन करने के लिए आपको क्या करना है, तो कोर्स ज्वाइन करने के लिए सिंपल सी बात है, आपको प्ले स्टोर पे आ जाना है। प्ले स्टोर आप लोग जानते हो क्या होता है, जहां से गेम डाउनलोड करते हो ना, पबजी, वही प्ले स्टोर। तो प्ले स्टोर में आ जाना है। प्ले स्टोर में आने के बाद ये search for apps and games वाला जो लिखा हुआ है, यहाँ पे आपको क्या कर देना है, एडुकेशन बाबा सर्च कर देना है, एडुकेशन बाबा।
ठीक है, एडुकेशन बाबा सर्च करने के बाद आपको जो है इस तरीके का आएगा, ठीक है, इस तरीके का आएगा। देख लो 605 लोग जो है रिव्यू दिए हैं, 3.8 इसका रेटिंग है, 50,550 पे टी लगा हुआ है ना, मतलब 50,000 से भी ज़्यादा डाउनलोड हो चुके हैं अभी तक, ठीक है। इसमें आपको सब कोर्स मिलेगा, समझ रहे हो, मतलब मैथ्स तो मिलेगा ही मिलेगा। मैथ्स आपको हमसे पढ़ना है तो मैथ्स ही ज्वाइन करना, बाकी ज्वाइन करने की ज़रूरत नहीं है। ओके, चलिए, तो ये रहा। अब इसमें जैसे ही तुम ओपन करोगे, डाउनलोड कर लोगे, डाउनलोड करने के बाद ओपन करोगे तो लॉगिन करना होगा आपको, तो फ़ोन नंबर से लॉगिन करना है, ठीक है। आपको मैं पहले ही बता दूं कि आप अपने फ़ोन नंबर से लॉगिन करना, क्योंकि गूगल से लॉगिन करना थोड़ा रिस्की हो सकता है, रिस्की तो या फिर फेसबुक से लॉगिन करना, ठीक है, क्योंकि जब आपको मतलब कोर्स लोगे तो आपको अगर भूल जाओगे कि हम किस चीज़ से लॉगिन किए थे तो दिक्कत हो जाएगा, लेकिन नंबर से आपका लॉगिन रहेगा तो वह रिकॉर्ड हमारे पास रहता है और हम अगर आप हमसे हेल्प मांगोगे तो हम आपको बता देंगे कि आपने नंबर से लॉगिन किया था। ओके, चलिए, तो जब लॉगिन कर लोगे तो आपको आएगा एक option maths maths English medium, ठीक है, Maths English Medium करके ऑप्शन आएगा, उस पर आपको क्लिक कर लेना है। उस पर क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, वहाँ पे डेमो वीडियो भी ऑलरेडी अवेलेबल है। आप चैप्टर वन खोलोगे तो सिलेबस आपको सबसे पहले पता चल जाएगा कि आपका सिलेबस क्या है। उसके बाद उसमें हमने बताया है कि पहले कौन चैप्टर पढ़ाएंगे, उसके बाद कौन सा चैप्टर पढ़ाएंगे, तो सब कुछ उसमें बता रखा है हमने। उसके बाद आपको चैप्टर टू में चले जाना है, ठीक है, डेमो वीडियो के लिए। चैप्टर टू से हमने स्टार्ट किया है, तीन चार वीडियो जो है फ्री के हमने कर दिए हैं, जिन पे मैंने रिस्ट्रिक्शन नहीं लगाया है कि जो कोर्स खरीदेंगे वही देखेंगे, वो सब कोई देख सकता है। जो कोर्स नहीं खरीदना चाहेंगे वो भी देख सकते हैं, देख के समझ सकते हैं। तो तीन से चार वीडियो जो है वो आप काफ़ी होता है किसी को जज करने के लिए, मतलब हमें अगर तुम जानना चाहते हो कि हम कैसा पढ़ाते हैं तो ये तीन से चार वीडियो काफ़ी है आपके लिए। उससे भी नहीं तो यूट्यूब पर हमने जो है आपको पढ़ा रखा है, यूट्यूब पे हमने प्लेलिस्ट बना के पढ़ा रखा है, वहाँ से भी आप देख सकते हो कि मेरे पढ़ाने का तरीका क्या है। जिनको ए बी सी डी भी नहीं आता है मैथ्स का, वो भी अच्छे से पढ़ाई कर सकते हैं, ठीक है। तो डेमो वीडियो जाके देख लेना और उसके बाद जब संतुष्ट हो जाओ तो कोर्स ज्वाइन कर सकते हो। और एक बात, कोर्स ज्वाइन करने में या फिर कुछ भी चीज़ से रिलेटेड या फिर कोई भी चीज़ तुम पहले भी हमसे बात करना चाहते हो तो कर सकते हो, लेकिन व्हाट्सएप पे मैसेज करना है, ठीक है। हम आपको बार बार बोल रहे हैं मैसेज करना है, कॉल नहीं करना है, क्योंकि भाई साहब जब आ, कभी क्लास लेते रहेंगे तो डिस्टर्ब होने के कारण आप ही का सिलेबस का मतलब क्या हो सकता है, मतलब सिलेबस जो है आपका लेट हो सकता है, ठीक है। तो हमने तीस अक्टूबर तक सिलेबस कंप्लीट करवाने का आपसे प्रॉमिस किया है तो 30 अक्टूबर तक आपका सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा, इसके लिए चिंता नहीं करनी है। हाँ, एक दो दिन आगे जा सकता है या फिर 30 अक्टूबर से पहले भी हो सकता है, ये तो माइनर सी बात है, ठीक है। चलिए, तो बस यही, आप लोग कोर्स ज्वाइन करना हो तो आप लोग हमको मैसेज करना व्हाट्सअप पे। हमारा WhatsApp number नोट कर लो, क्या है, 8651094437, ठीक है। ये हमारा WhatsApp number है, टेलीग्राम नंबर भी यही है, आप इस पे व्हाट्सअप पे करो या फिर टेलीग्राम पे करो, कहीं पे भी तुम मैसेज कर देना, कॉल नहीं कीजिएगा। कॉल हम जब बोलेंगे आपको, ठीक है, आप हमको मैसेज करना, वहाँ पे आप बोलना कि भैया हम आपसे कॉल पे बात करना चाहते हैं, तो हम आपको एक टाइम देंगे कि इस टाइम के बीच में आप हमें कॉल कीजिए, हम रिसीव करेंगे, ठीक है। चलिए, तो बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। कोर्स ज्वाइन करने के बाद आप इन्फॉर्म कर देना हमें व्हाट्सअप पे, ओके। तो बाय बाय।